दोस्तों, गोवा पुलिस ने कांस्टेबल के सात सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती निकाली है। गोवा पुलिस की तरफ से हाल ही में नई वैकेंसी निकाली है, जिसमें सात सौ तिहत्तर कांस्टेबल के पदों पर भर्ती की अधिसूचना जारी की है। आइए जानते हैं इस वैकेंसी की सबसे पहले शॉर्ट डिटेल के बारे में। ऑर्गेनाइजेशन का नाम है गोवा पुलिस, जॉब कैटेगरी है पुलिस जॉब, जॉब टाइप है Goa government job, job name है constable, stenographer, LDC, pharmacist, sweeper, dhobi, barber, nursing assistant. Job location all over Goa. Qualification tenth pass, twelfth pass, ITI, B pharma से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी है टोटल सात सौ तिहत्तर पदों पर। इसमें रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट है 12 अक्टूबर 2021 और इसकी लास्ट डेट है 8 नवंबर 2021। इसका अप्लाई मोड है ऑफलाइन, आप इसमें बाय पोस्टल के द्वारा अप्लाई कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस वैकेंसी की फुल डिटेल के बारे में। दोस्तों, इस वैकेंसी में पुलिस कांस्टेबल के यूआर कैटेगरी के लिए दो सौ छियासठ, एससी के लिए 27, एसटी के लिए 107, ओबीसी के लिए दो सौ इकसठ और ईडब्ल्यूएस के लिए तिहत्तर पद, इस तरह से टोटल पुलिस कांस्टेबल के सात सौ चौंतीस पदों पर वैकेंसी निकली है। फार्मासिस्ट के लिए यूआर कैंडिडेट्स के लिए पाँच, ओबीसी के लिए एक, इस तरह से टोटल छह पदों पर वैकेंसी है। स्टेनोग्राफर के लिए यूआर कैटेगरी में एक, ओबीसी में एक, इस तरह से दो पोस्ट यहाँ पर निकली है। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए यूआर कैटेगरी के लिए दो, एसटी के लिए एक, ओबीसी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए एक, इस तरह से टोटल पांच पोस्ट इस वैकेंसी में निकली है। बार्बर के लिए दो पोस्ट यूआर कैटेगरी के लिए, एसटी के लिए एक पोस्ट और ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट यहाँ पर निकली है। इस तरह से टोटल चार पोस्ट बार्बर की निकली है। धोबी के लिए यूआर कैंडिडेट्स के लिए एक, एसटी की एक और ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट यहाँ निकली है। इस तरह से टोटल तीन पोस्ट धोबी की निकली है। नर्सिंग असिस्टेंट की यूआर कैंडिडेट्स के लिए तीन पोस्ट, टोटल तीन पोस्ट यहाँ पर निकली है। मेस सर्वेंट की यूआर कैटेगरी के लिए छह, एससी के लिए एक, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए चार, ईडब्ल्यूएस के लिए एक, इस तरह से टोटल चौदह पोस्ट यहाँ पर निकली है। स्वीपर के लिए यूआर कैंडिडेट्स के लिए एक और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए भी एक, इस तरह से दो पोस्ट यहाँ पर निकली है। टोटल मिला के सात सौ तिहत्तर पदों पर वैकेंसी निकली है। अब जानते हैं इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। कांस्टेबल के लिए टेंथ पास से आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर के लिए ट्वेल्थ पास या फिर डिप्लोमा से अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी के लिए ट्वेल्थ पास, डिप्लोमा और इंग्लिश टाइपिंग अनिवार्य है।
फार्मासिस्ट के लिए बी फार्मा, डी फार्मा से आप अप्लाई कर सकते हैं। स्वीपर के लिए ट्वेल्थ पास, धोबी के लिए ट्वेल्थ पास और आईटीआई से आप अप्लाई कर सकते हैं। बार्बर के लिए ट्वेल्थ पास और आईटीआई से आप अप्लाई कर सकते हैं। नर्सिंग असिस्टेंट के लिए ट्वेल्थ पास से आप अप्लाई कर सकते हैं। मेस सर्वेंट के लिए आप ट्वेल्थ पास से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए जानते हैं अब फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में। कांस्टेबल पद के लिए मिनिमम हाइट मेल के लिए एक सौ अड़सठ सेमी, फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेमी मांगी गई है। चेस्ट 80 सेमी बिना फुलाए और पिचासी सेमी फुलाने पर। वेट फीमेल के लिए बयालीस किलो कम से कम होना चाहिए। और रेस 100 मीटर की रेस मेल के लिए आपको 14 सेकंड में पूरी करनी है और फीमेल के लिए 100 मीटर की रेस साढ़े अट्ठारह सेकंड में पूरी करनी है। लॉन्ग जंप की अगर बात करें तो मेल के लिए 4.2 मीटर की लॉन्ग जंप तीन चांसेस में आपको पूरी करनी है और फीमेल के लिए 3.1 मीटर की लॉन्ग जंप तीन चांसेस में पूरी करनी है। हाई जंप की अगर बात करें तो 1.3 मीटर मेल के लिए तीन चांसेस में आपको ये पूरी करनी है और फीमेल के लिए 0.9 मीटर की जंप तीन चांस में पूरी करनी है। रनिंग की अगर हम बात करें 800 मीटर की रनिंग 2 मिनट 50 सेकेंड में मेल को पूरी करनी है और फीमेल के लिए 400 मीटर की रनिंग 1 मिनट 40 सेकेंड में पूरी करनी है। एज लिमिट की अगर हम बात करें तो कांस्टेबल की पोस्ट के लिए मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 28 साल होनी चाहिए और बाकी सभी पोस्ट के लिए 45 साल की मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। और एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर 5 साल की इसमें छूट है, ओबीसी वालों के लिए इसमें 3 साल की, S C S T sports person के लिए 10 साल की, ओबीसी स्पोर्ट्स पर्सन के लिए 8 साल की और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर 5 साल की छूट दी गई है। एप्लीकेशन फीस की अगर हम बात करें तो जनरल और ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर दो सौ रुपये फीस रखी गई है। S C S T, P W D, ex serviceman के लिए सौ रुपये की फीस इस वैकेंसी के लिए रखी गई है। सैलरी की अगर हम बात करें तो कांस्टेबल के पद के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये लेवल सेकेंड के अंतर्गत रखा गया है। स्टेनोग्राफर के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ लेवल फोर के अंतर्गत, एलडीसी के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ लेवल दो के अंतर्गत, फार्मासिस्ट के लिए उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ लेवल पाँच के अंतर्गत, स्वीपर के लिए अठारह हज़ार रुपये से छप्पन हज़ार नौ सौ लेवल वन के अंतर्गत, धोबी और बार्बर के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये लेवल सेकंड के अंतर्गत और नर्सिंग असिस्टेंट मेल सर्वेंट के लिए अठारह हज़ार रुपये से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये लेवल वन के अंतर्गत सैलरी रखी गई है।
अब आइए जानते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। दोस्तों, कांस्टेबल और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए फिजिकल मेजरमेंट यानी कि PM, physical efficiency test and written test के आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा। फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए रिटन टेस्ट, स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए skill test and written exam, LDC की पोस्ट के लिए computer test and written test, barber, dhobi, mess servant और स्वीपर के लिए प्रैक्टिकल टेस्ट के आधार पर सिलेक्शन प्रोसेस किया जाएगा। दोस्तों, इस वैकेंसी में आप 8 नवंबर 2021 तक ऑफलाइन मोड में पोस्टल एड्रेस के द्वारा अप्लाई कर सकते हैं। इसका पोस्टल एड्रेस है police headquarters, Panaji Goa, Mapusa police station, Bicholim police station, Ponda police station, Curchorem police station, Margao police station और वास्को पुलिस स्टेशन पे आप बाय पोस्टल अप्लाई कर सकते हैं। Important Dates की अगर हम बात करें तो इस वैकेंसी में रजिस्ट्रेशन करने की स्टार्टिंग डेट 12 अक्टूबर 2021 और इसकी लास्ट डेट है 8 नवंबर 2021। जॉब नोटिफिकेशन की बात करें तो इस नोटिफिकेशन का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा और इसकी Official Website है www.citizen.goapolice.gov.in। दोस्तों, गोवा पुलिस की तरफ से 773 पदों पर कांस्टेबल की और अन्य पदों पर वैकेंसी निकली है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। आप यहां पर देख सकते हैं स्क्रीन पर 12 अक्टूबर 2021 को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था। इसमें आप टोटल पोस्ट पुलिस कांस्टेबल की 734 आप देख सकते हैं। अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए दो शेड्यूल कास्ट के लिए 27, शेड्यूल ट्राइब के लिए 107, ओबीसी के लिए 261 और ईडब्ल्यूएस के लिए 73। इस तरह से टोटल 734 पदों पर वैकेंसी निकाली है पुलिस कांस्टेबल की। फार्मासिस्ट की पोस्ट पर 6 वैकेंसी निकली है। आप यहां पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। स्टेनोग्राफर की 2 वैकेंसी, एलडीसी की 5 वैकेंसी, बार्बर की 4 वैकेंसी और धोबी की 3 वैकेंसी, नर्सिंग असिस्टेंट की 3 वैकेंसी, मेस सर्वेंट की 14 वैकेंसी, स्वीपर की 2 वैकेंसी निकाली गई है और इसकी लास्ट डेट है 8 नवंबर 2021। आप 8 नवंबर 2021 तक ऑफलाइन मोड में इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, एक बार फिर हम आपको बता दें कि गोवा पुलिस ने कांस्टेबल और अन्य पदों पर 773 पोस्ट वैकेंसी निकाली है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 12 अक्टूबर को जारी कर दिया गया है। इसकी स्टार्टिंग डेट 12 अक्टूबर 2021 है और इसकी लास्ट डेट 8 नवंबर 2021 है। आप 8 नवंबर 2021 से पहले इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं।